हाँ जी स्टुदेंट्स आज जसी अपनी प्लस टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे नौवे चैप्टर दा सौंग ओफ इंडिया जो के एक पोईम है अते इस पोईम नू वी के गोकक ने लिख्या होया है इस पोईम दी आज जसी कॉम्प्रिहेंसिव एक्स्प्लानेशन अते पैराफ्रेज कवर करांगे एहे वीडियो इस पोईम दी सेरीज दा पहला वीडियो हुएगा तुडेंट्स में दसना चाहांगा के असी बार्मी क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे टम दे सलेबस दे बहुत सारे चैप्टर्स अलड़ी कवर कर लेने तौडे पहली बुक देर टू अलड़ा मुजिज दे असी कई चैप्टर जिमें के पहला चैप्टर वार्यार अगेंस्ट वीड्स दूसरा अ मोस्ट फोर्गिविंग अप तीसरा अ यंग तर्किश केतस्ट्रफी फोर चैप्टर अ टाइनी सेंचरी फिफ्थ मनु माजरा अते छेमा चैप्टर जमाइकन फ्रेग्मेंट एस सारे चैप्टर दी असी कॉम्प्रिहेंसेव एक्स्पलानेशन अते अनालेसेज कबर कार लेया है इसे तरह तोड़ी सेकेंड बुक दा लिट्री पैटर जे काफी चैप्टर जिमें के तोड़ा पहला चैप्टर हिंद की चादर शेरी गुरू ते गौहादर जी फोर चैप्टर दा गेंबलिंग मैच सेवन चैप्टर दा इटर्नल वाई अते इस दे नाल ही इस बुक दे विच मोजूद बहुत सारियां पोइम्स जिमें के तोड़ी पैली पोइम बोर्डर गार्ड्स दूसरी पोइम माइ हाट तीसरी पोइम दा क्वालिटी ओफ मर्सी अते चोथी पोइम दा फैंसी ड्रेस शो इस सारे चैप्टर दे पोइम्स जी असी कॉम्प्रीहेंसिव एक्स्पलानेशन एनालिसीज कवर कर लई है अते मैं इस दे सारे वीडियोज तोडनल शियर कर चुक या है इना दे सारे चै प्लस टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे प्लेलिस दा लिंक तो अनू प्रवाइट कर रहे हैं जिसते जाके तुस्सी ये सारे वीडियोज देख सागते हैं ता स्टूडेंट साथी दा लिट्रीरी पेटल्स दा जड़ा नूमा चैप्टर है ओ एक पोईम है दा सोंग ओफ इंडिया जिसनू के वीके गोकक ने लिख्या हुए है ता असी पहला इस पोईम दे पोईट बारे जो इंट्रोड़क्टरी पेराग्राफ दिता हुए हो प पुरा नाम है ये साथे इंग्लिश लेंग्वेज अते साहित दे फील्ड दे विच बहुत ही इंपोर्टेंस रख देने ये इनदा इक सिख्या दे प्रती विजन है अते इह एक बहुत ही इंपोर्टेंट रोल बहुत ही महतब पूर रोल अदा कर रहे ने अते ए रोल है साथे पारत देश दी अकैडमिक प्लैनिंग दिया वियूंतां स्ट्रेटेजीज अते हुर नमिया संबाव नामा दे विच गाइडिंग रोल गाइड करनवाले दा रोल अदा कर रहे ने अते एक बहुत ही वधिया फ्रेज आया है फेलिसीटी दा मतलब हुंदा है एपिनेस अते फैसलिटी दा पंजाबीच मतल हुंदा है बच्चो के कोई सहूलियत हुंदी है तासी यस नू कहनने है ता जेकर असी एन दिया पोइम देख्या है ता उना देविच ना एक खुशी दासा नू इजहार दिखदा है पोइट वर लू अते से तरा उना ने बड़े ही सह देख्या देखे तर विच क्योंके ना दा बहुती महतबून योगदान रहा है इस करके ना नू पदम शिरी दा किताब भी मिले है रेजिडेंट ओफ इंडिया वलू बोनेट सवनूर धरवार गोकर क्रिसीवड इस हायर एजूकेशन है ता धरवार देविच सवनूर जग इंग्लिश एड उसमानिय उनिवस्टी हैदराबाद डिरेक्टर इंडियन इंस्टीट उफ एड्वांस स्टेडी एड शिमला वाइस चांसलर और बंगलोर उनिवस्टी एंड वाइस प्रेजिडेंट ऑफ दा साहित्य अकेडमी तैना लाइना देविच बच्बच्यों इ मतलब जो इना ने रचनामा कितियाने कवीता देखे तर्च ओ दो रचनामा दा जिकर है एक है जी सौंग्स ओफ लाइफ अद अधर पोइम्स अते इक है इन लाइफ स्टेंपल तैना दे दो वोल्लिय मैं जो परकाशित होयने तैना पाशादेवी चेना ने सौंग्स दीक सिक्वेंस लिखे सी मतलब सौंग्स लिखे सी जिस्दा नाम सी देवा पृत्वी जिस्दे लाइना नू सहेत्या कैडमी अवार्ड भी मिले है इस क्रिटिकल वर्क एन इंट्राइग्रेल विव फोईट्री एन इंडियन पर्सपेक्टिव एन इस नूवल नाराहारी है वन वाइड अक्लेम तब अच्छे उसरफ पोईटी नी सी जिमेंके पहला आया है कि वर्सेटाइल जीनियस सी गे तब वर्सेटाइल जीनियस में दनो दसे है सी जो काफी तरां तरां दी अरचनामा लिख दया सी उसनू कहने है ता इना ने सिरफ पोईटीकल वर्क भी लिखेने उसनाम है एन इंटेग्रेल विव फोईट्री एन इंडियन पर्सपेक्टिव अत इना ने नूवल भी लिख तरां उस देविचे ज्यादा जीकर है जड़े साड़े कल्चरल पैटरंज ने नूव कुछ गळाना सारे कल्चर सेम हुन दिया ने ओ जड़े पैटरंज ने उना दिया प्रॉल्म्स देखानों मिल रहा है तो बार आसी बच्चे ओ पोईब लान आने है ता जेकर आसी बच बच्चे ओ डालोग्ज ने, ते डालोग्ज दो परसंद विच और डास यह कह सकदे हैं इस की, इस पोई में विच टोटल इस पीकर जने की सानू किते किते राइमिंग भी देखनू मिल दिये तब अच्छे होना सी पोईम दे टेक्स दी एक्स्पलानेशन पेराफ्रेश शुरू कर देयां तब पहली लाइन है जी कि वट सौंग शाल आ सिंग ओफ यू माई मदर आई आस्ट तब अच्छे हो एस दे विच सानू कलियर हो जाना है कि जड़े दो परसंज ने उहों इकता पोईट है उन आएदा मतलब एथे पोईट दो है कि पोईट खुद कह रहे है तब एक स्पिक करता पोईट हो गया जिमें कि मैं तुम दस है कि इस पोईम दे विच दो स्पिक करें तब एचली हो किस देन आल बोल रहे है माए मदर तब हो अपनी माता नू संबोधन कार रहे है माए मदर पर एथे बच्चों एक गलते आनरखन वाली है कि मदर दी M वर्टी है वेदा मतलब मदर कोई खास है ता हो कौन है एस अनू साथे जड़े लिट्रेरी नोट्स दित्ते होई है इस पोईम दे आन्ट ते उत्थों पता लगदे तब जिमें कि दुसी बच्चों देख रहे हो गलासरी आन नोट्स दे विच पहली लाइन दे विच जो मदर शबद आया है उस दा मतलब है मदर इंडिया पारत माता हूम दा पोईट अड्रेसिस कि जड़ा कभी है ओहो माई मदर किस नू कहा रहे है मदर इंडिया नू पारत माता नू कहा रहे है ता इस दा मतलब ए होया के इस पोईम दे विच जड़े दो स्पिकर ने एक ता हो गया पोईट और दूसरी होगी Mother India तब चोटा question आजानदा है multiple choice question देविच आजानदा है के who are the two speakers in this point ता एक speaker पोईट है जी ते दूसरा Mother India तब पहली लाइन देविच पोईट पार्तमाता नोई question कर रहे है जा मैं तुसी देख देओं के पहली लाइन देविच question mark है के मैं केड़ा सौंग तेरे ली गामा what song shall I sing of you मैं तेरे ली केड़ा सौंग गामा मैं केड़ा गीत गामा तेरे ली एपोईट कह रहे है हुन तानू पाता है ना के पोईट गीत लिख देए पोईट दीता है एक नेचरोल टेंडेंसी हुन दी है पोईट लिखन दी गीत लिखन दी तान ओहु हुन पात्मा तानू कह रहे है के अज मैं तेरे ते कोई गीत गाना चानना है ता मैं केड़ा गाना गामा मैं स्नो बोउन पीकस वाले हुपर कोई गीत गामा तेरे लई उना थे बचकेओ ऑफनाल टकिया हुई है पीकस ता मतलब ज़तली बचकेओ जड़ी है चोटिया ने उनानू किहा जन्दा है स्नो बोउन के उथे ब़र्फ पही रहें पाहि रहेंदिया ओना पीक्स दी ही कवीज दिकर कर रहे है कि की मैं बरफ नाल टकियां हुई हैं जडियां तेरी आपीक्स ने हिमाले इस देविच ओदे बारे तेरे लिए गीत गामा अफ दा थ्री सीज देट वाश यूर पाम जब मैं उना तिन समुंदरा दे बारे गीत गामा जो के तेरे पैरा नू साफ कर देने अथे बच्चे ओ वाश यूर पाम है इस दा मतलब लिख्या हुए है के वाश यूर फीट हलाके पाम दा मतलब बच्चे ओ हथेली हुंदा है असी पंजाबी दे विच पता है सानू लेकिन आथे कभी यह कहना चांद है कि जड़े तिन समुंदर है वो तेरे पैरा नू टच कर दे आके पारत माता नू कह रहे है कि मैं उना तिन समुंदर दे बारे तेरे लिए गीत गामा बच्चे ओथे थ्री सीज तो सानू क्वेस्टिन पाता लादा है कि किड़े तिन समुंदरा निकाल कार रहे है कभी तेरा आंसर भी बच्चे ओ ग्लोसरिया नोट्स दे विच है जिस तरह तुसी पंजबी लाइन दे वे चड़ा थ्री सीज शवद आया तरह थ्री सीज केड़े हैं बच्चे ओधा इंडिया नोशन जिसनो तुसी हिंदमा सागर कहने हो दा बे अफ बंगाल बंगाल दी खाड़ी दा अरबियान सी अरब सागर दी सीज ओफर ओबेसंस तु मदर इंडिया चौन्सेप्चुलाइज एज आ गॉडड़ेस ता ए तिन्ने समुंदर पारतमातानू ओबेसंस पे कार दे मतलब के ओहो तैनू नमस्कार कार देने अधिक बच्यों तो आड़ी ग्लॉसरी दे विच एक वर्ड आया है कॉंसेप्चुलाइज कॉंसेप्चुलाइज दा मतलब हुंदा बच्यों स्पोस करो आप आपने मांच कोई संकल्पता आर्न कार लेने है ना तो उसनू कहन देने इना तिन्ने समुंद्रा ने तैनू की मन्या हुया है देवी मन्या हुया है देवी दा संकल्पता रहा हुया है ना तिन्ना समुंद्रा ने इस करके ए तेरे पैरांच मत्था टेक देने हुन वैसे मैं तुन बच्चे दस्यासी के पाम दा मतलब हुन्दा है हथेली लेकिन मैं तुन एथे कह रहे हैं के दा मतलब है wash your feet ता ए बच्चे ओ समझन देली ना सानू थोड़ा जा इंडिया दा मैप देखना चाहेंदा है Arabian Sea है ता तुसी देख साथे हूँ के यह तिन्य समुंदर सड़े पारदे बिलकुल लोर हिसे नूँ टच कर देने ता ऐसे करके थे कभी कहना चाहरे है के यह तिन्य समुंदर तैनू आके परणाम कर देने वाश यूर पाम उमीद है बच्चेओ के तुसी यह वाला जड़ा टेंटेंस है समझ गए होंगे यह मैं उस साफ सवेर दे बारे गीत कामा जिस दे विच के बिलकुल प्योर सुनेरे कलर दिया किरनान दिया ने अथे बच्चेओ सट्रीक्स शबद आया है एस दा मतलब ऐसे हुनदा है अ थिन लाइन लेकिन अथे इस दा मतलब है rays of sun सूरज दिया किरनानू कहा गया है ता बच्चेओ पारती सवेर नू मन्या जानदा है के बड़ी ही सुहावनी सवेर हुन दिया के जदो सूरज आपनिया सुनेरे रंग दिया किरना दे नाल इस सजरी सवेर नू होर भी बहुत सोना बना दे अथे बच्चो कवी एही कहना चांदा है के की मैं उस सजरी सवेर दे बारे तेरे लिए गीत गामा जिसनू के सूरज दिया किरना बहुत सोना बना देन दियाने ता बच्चो अथे ना पहले पहले दे विच कवी क्वेस्टिन का रहे है मदर इंडिया नू के मैं तेरे केडे गाने गामा ओ तिन ओप्चन देन दे पहली ओप्चन दे विच्चो हिमालेय ते ओस दिया जडिया चोटिया ने उना बारे गाना गाननू केंदा है दूसरी दे विच्चो जड़े तिन समुंदर ने जोके पारत मातानू परणाम कार देने उना दे बारे उना गाना थीसरी अप्शन थे विचो हो सूरज दियां सुनेरे रंग दियां किरना नाल आउन वाली सवेर दे बारे गाना-गानू कहनदा थीसरी अप्शन थे विच ने पूरा पारत कवर किता है देखो हिमालेस ते इंचिडियां पीक्स ने एक ज़े पासे ने एसदे पारत दे मैपस देविछ देखिये ता है नौर्थ साइट ते आजन दियाने कभी ने नौर्थ वाले साइट दी भी ऑप्शन दिती मदर इंडिया नो अधे फिर उसने जो ठी सीज जो तिन समुंदर हैं एसदे साउथ वाले पास से आजन देने ता साउथ दावी उसने जिकर किता है, ता पूरे पारत नो कवर करके, कवी ने Mother India दे अगे एक गुजारिश रखी, के मैं तेरे लिए कित्हों दा गीत कामा। Second stanza, के सट दा Mother imperturbable, calm, sing of the beggar and the leper, that swarm my streets, sing of the filth and the dirt, that foul my sylvan retreats. ता बच्यों इस पोइम दे विच ना किते किते राइमिंग भी आन दिया, मैं तुसी देख रहे हूं, ता स्ट्रीट्स, देनाल, रिट्रीट्स ही जडिया है, ही राइमिंग मिल दिया, ता इस पोइम दे विच ता उनू राइमिंग भी देखनू मिल दिया, Mother India अंसर्च की के दा मदर, इंपर्टर्बबल, ता इंपर्टर्बबल शबद वाड़ी ग्लोसरी नोट दे विच है, ता अथमी लाइन दे विच ए शबद आन देजी, इंपर्टर्बबल, वन देट कैनोट बी दिस्टर्ब और एक्साइटिड, काम, सरीन, जेहां मनुक जो कदे भी पांच सुबा आदे विच, कहा, sing of the beggar and the leper, that swarm my streets, swarm शबद भी तो आड़ी ग्लोसरी चाया बच्चे, ता swarm दसमी लाइन दा शबद है, to be present in large number, जो बहुत ज्यादा मतरा दे विच कोई चीज हुन दी है, ता असे उसनू swarm केरने है, crowd भी कैसा आदे हो इसनू तुसी, ता इसनू कोड होया होए, ता उसनू लाइपर कैनने है, कोड अमरीज हुन दा है, उसनू लाइपर कैनने है, क्योंके यह मेरे पारद यां, streets दे विच बहुत ज्यादा मुझूद ने, swarm दा मतलब के बहुत ज्यादा गिंती दे विच, साड़े पारद दे विच, यह लापर्स जन्द है, ते डर्ट गंदगी नू कहा जन्द है, क्ये मेरे पारद दे विच, मैल, गंदगी बहुत ज्यादा पहली होई है, जै तू गाना गाना और जै लाइपर क्यूंके इस मैल दे गंदगी ने, फाउल, मतलों कि बहुत ही ज्यादा घृब किता हुए है, मेरियां, सि जन्दी लोड है यह वी तो अदे ग्लोसरी नोट चाहे है तब बार्मी लाइन देविच शिल्वन रिटीट दा मतलब है के प्लेसी जाके लोकी रहना चांदेने क्योंके ओहो दुनिया दे पीड पड़के तो दूर होके थोड़े दिन सुकून नाल बतीत करना चांदे हुंदेने तो ओ वालिया थावन वासी सिल्वन रिटीट कहने है वैसे मैं तो दसना चाहांगा के सिल्वन दा मतलब हुंदे है जंगल नाल जड़िया चीज़ होंदे है यह सिल्वन कहना है रिटीट सा मतलब हुंदे भच् respiratory सेख्लिूडड ब्लेसेश ता मतलब वाड़ज स्थान जंगल आ दे विक वाड़के लें बच्चेश ॉस निल्वन 봉न हें मेरी पारति जड़ी इक शांत जयां जगा से गयां और यो अखोसूरत जयां जगा से गयां उस नूँ डर्ट ने मैल ने गंदगी ने जयादा फावुल और जयादा खराब करता जेतने गाणा गाना ही है तो इन दे बारे गाना का इस स्टैंजे देविच बच्चे ओ, मदर इंडिया दो ओप्षन देंदी है इक ओप्षन था बैगर ते लैपर बारे है या जे तू गाणा गाण है ता तो पिखारियां आते मरीज लोग कांबारे गाणा गा क्योंके साड़े पारत दे विच पिखारी ते मरीज लोग बहुत ज्यादा ने या फिर दूसरी ओप्षन देंदे हैं के ओ गंदगी ते महल जो असी पारत नो गंदा कर रखे है, पल्यूट कर रखे है असी नेचर दी परवाण नी कर दे बचे ओ जंगला नो खराब करी जा रहे हैं पेड कटी जा रहे हैं, नदिया तलाबा नो खराब कर रहे हैं ता जड़ी गंदगी मच गई है, जे तेने गाना गाना ही है ता फिर इस डर्ड ते फिल्थ परेगा ता बचे ओ अथे देखना लिगाला है कि इस कवीता दे विच न टेकनीक ओफ कॉंट्रास्ट यूज होई है टेकनीक ओफ कॉंट्रास्ट किया बचे ओ देखो पारदे दो दिरिश पेश केते गए ने असी पहला स्टेंजा देखिए ता उस दे विच देखो लेकिन दूसरे स्टेंजे देविच मदर इंडिया किस दीगल कर रही है उस पलूशन दी जो पारदे फैल गी उना बिमारियां दी अते उस गंदगी दी जो पारदे विच आनू नजरां दी है ता दो अलग लग तस्वीरां पारदियां पेश हो रही है ता इसनों सी कहने है कि टेक्नीक ओफ कॉंट्रास्ट दे वेदे नाल ए पोईम लिखी गई है अपोईट ने पारदे दो अलग लग दृष पेश करन दी कोशिश किती है ते ए दोने दृष जो पेश कितेने बच्चेयों ओहो सच ने इस अनू भी दिख देने अगे स्टेंजस दे विच भी देखनू मिलन गिया थर्ड स्टेंजा फेर इकवारी कवी मदर इंडिया नू क्विस्चिन करदे के मैं केडा सोंग तेरे लिए गामा मेरी मा मैं पुछिया शेल आइ सिंग ओफ यूर रोक कट टेंपल्स एपिक्स इन स्टोन केंदे की मैं रोक्स नू कटके बने हुए उना टेंपल्स बारे गाना गामा जिना टेंपल्स दे विच स्टोन दे उपर पत्थरां दे उपर एपिक्स लिखे हुए ने तब च्वो अथे समझन दी गाला है के केड़े रोक का टेंपल्स इगाल कर रहे है तब उच्छे उसाड़े पारत दे विच बहुत सारे टैंपल ऐसे ने, मंदर ऐसे ने, जेना नूँ चटाना नूँ काव करके, कट करके बनाया गया है तब मनू लग दा है कि एथे कवी एक टैंपल दी गल कर रहे है, जो के बहुत ही ज्यादा मशूर टैंपल है ओ है जी, दा केलाश टैंपल है जी है, एलोरा केव दे विचे बनेया होया टैंपल है जेते तक मनू याद है, एलोरा केव दे विच बहुत सारियां केव ने था, जड़ी सोल्मी केव है उस दे विचे है केलाश टैंपल बनेया होया है, जो शिव जी नू समर्पीत है जेकर तुसी ए टेम्पल देखो ता ओदे विच रॉक्स दे उपपर कटाई करकर के टेम्पल बनेया हुआ है, बड़ा ही नेचरॉल लगद है, आते इस टेम्पल दे विच स्टोंज ने, पत्थर ओना दे उपपर एंग्रेविंग किती हुई है, मतलब उस दे उपर लिखाक एक बहुत वड़ी कवीता, जिस दे विच बहुत वड़ी कहानी हुँदी है, ता उसनों असी एपिक कहने है, जिमें कि आसी देख देया है, बच्यों, रमायन, महापारते, सारे एपिक्स ने, क्योंकि है कवीता दी शेप्च लिखे गए ने, ता इस तरह दिया कई गाना गामा, फिर वो दूसरी ओप्शन देनदा है, of your children that died to call you their own, their very own, कि मैं उना बच्यां दे ली गाना गामा, जड़े के शहिदियां प्रापत कर गे, तैन्नू अपना कहन दे ली, their very own, जदके तू उना दी अपनी ही सी, ता इस लाइन दा मतलब संजो, कभी की कहना ता बच्यों तो उनू पता है के साड़ा पारत बहुत देर गुलाम रहे है, British राजदिया दीन, तासी बहुत वड़ा बच्यों freedom struggle लड़े है, अजादी दा संगर्श लड़े है, ता केड़े बच्यां दी गाल कर रहे है कभी, उना सूर बीरां दी, उना अजादी कुलाट कर रहे है सी, ता उना अपनी पारत माता जाद करान दे ली, अंग्रेजा दे खिलाफ एड़ी लंभी लड़ाई लड़नी पई, एसे गल्दा जिकर बच्यों इस लाइन चाह, के ओ बच्चे शेहिदियां परापत कर गे, जड़े के तानू अपना कहना चांदे सी, ते तू दा मैन दा पिल्ग्रिम्स अलोन, एथे बच्चे ओ हूँ शबद आया, जो तो अड़े गलोसरी दे विच शामल है, ता उन्निमी लाइन दे विच हूँ शबद है, कट प्रिपेर डिजाइन, जदो आपा चीज कोई डिजाइन कर दे हैं, बनाने हैं, कटिंग करके ता असी यूँ कहने, यह या मैं आउना, पीर पैगंबरां दे बारे गाना, गामा, सीर दा मतलब बच्चे हो गया, पीर आते प्रोफेट्स दा मतलब हो गया, पैगंबर, जीना ने के एक बिल्कुल सिद्धा रस्ता सानू दिखाया, एथे दिखाऊन दी गाल हो रही है, बच्चे इन दा मतलब बच्चे होंदा है, वैसे कोई आर्मिक यात्रा करनी है, ता सी उसनों पिल्ग्रीम कहने है, तैथे की कहना चांदा है कवी, के देखो बच्चे हो साड़े पार्दे विच बहुत सारे पीर पैगंबर होएने, जीना ने सानू इक राद खाया है, कि यसी जिन् जेते विच देखों, कवी एक वार फेर तिन आप्शन मदर इंडिया नू कह रहे है, कि यो हो चटाना नू कटके बणाए होए टेंपल्स बारे गाना गावे, कि यो हो उना बच्चे आ बारे गाना गावे, जडे पार्त माता नू अजाद करान देली शेहिदियां प्राप और जर्नी ओना होली मिशन, तो मैं दस्या थी, कि पिल्ग्रिमीक तार्मीक यातरा नू कहा जाना थे, जदो तार्मीक यातरा देविच कोई बंदा जान दाया है, ते कल्ला रस्ता चूनदाया हो, कल्ला जाना पसанд ईघै, जा औस देली, थैट पिल्ग्रिम्स अलॉन यू परंतु indignant words दे विच जवाव दे दिया है नो indignant दा मतलब उन दा बच्चेओ एफे मतलब हे होया के पारत माता ने जो जवाव दीता अब पारत माता दे शबदां दे विच थोड़ा जा एंगर सी मतलब उना ने थोड़ा जा गुसे नाल के है that beat into my ears like gong हुने जड़े words used किते पारतमाता ने anger वाले words, गुसे वाले words उना नूँ that कहा गया indignant words नूँ that कहा गया जड़े गुसे वाले शबद सी ए मेरे ears नू इस तरह लगे मेरे कना नू इस तरह लगे जे में कोई gong दीमन नू अवाज आंदी है ना गॉंग शबद तो आडे glossary च लिख है ता बाई मी लाइन देविच जो गॉंग शबद आया a small bell a metal disc that gives the resonant note when struck with a stick ता बच्योत उसी movies देविच देख्या हुना एक छोटी जी bell हुन दी है metal दी बनी हुन दी है taad दी बनी हुन दी है जदो उस दे नाल एक छड़ टकराई जान दी है ता बड़ी ही वदिया sound आन दी है उस नो सी गॉंग कहनने है आम तोरते जदो राजे लोकाने कोई मुकाबला करवाना हुन दा सी दो योद्यां देविच कार ता एक गॉंग यूज किता जान दा सी तैथे कभी एसे गॉंग दी गाल कार रहे है के मनू जड़े पार्तमाता दे वर्डस देगे मेरे कन्ना नो आके गॉंग दी साउंड दी तरह लगे एथे होई कहना चांद है के ओ वर्डस मनू कुस्से वाले लगे देट फ्लू अबाउट मी अपिटिफुल थिंग फेर उना वर्डस नो एक होर तरिक के देना लो दासरे है के ओ वर्डस मेरे उपरों दी इस तरह लंग गे जिमें लाइक ग्रेट वाइट बर्डस हुन देने जिमें बहुत वड़े वड़े वाइट बर्डस हुन देने कोई वाइट कलर दा टिटे रंग दा कोई पंची हुन दा है ओ हो मेरे उपरों दी लंग जे मनू इस तरह लगे हो शबद ता इन दो लाइना दे विच बच्यो कभी ने जैत उसी देखो ता दूसरी लाइन दे विच लाइख यूज्यो स्क्रवाइब है कभी ने की कि है कर दो जड़े जढ़े डिन उसी घॉड़े वाले ऩरे गॉग दी तरह लग क्युaking लेकिन चोति लाइन दे विच जड़ी उसने सिमली यूस किती है और असने उसिमली दे विच पार्त माता दे जड़े आंगर वाले वर्ड्स हैं उननों ग्रेट वाइट बिर्ड्स दे नाल गम्पेर किता है ता defens Makes किती है उन्मी विज्वल सिमली यूस किती है विजुल सिमली हुन दिया बच्चेव जदों सानु कोई दृष साडेली पेश कर दाए ता एथे एक तरह दा दृष पेश किता गया है के वटे सारे पंची उस दे कोलों दी लंगे ता इस तरीक के दना उसने विजुल सिमली यूज किती है ता कभी ने देखो कि निया वदिया सिमली यूज किती है एक पासे औरल सिमली यूज किती है दुझे पासे विजुल सिमली यूज किती है तीसरी लाइन दे विज बच्चेव शबद आया आ पिटीफुल थिंग एथे पिटीफुल थिंग कभी किस नू कह रहे है वो हो अपने आपनू कह रहे है poet himself क्योंकि वो अपने आपनू कह रहे है कि मैं एक छोटा जा बंदा मेरे उपरों दी ये जड़े words सीगे अड़े वड़े white color दे पंचियां दे वंगू लांगे ता इस तरीक के नाल कह रहे है ता ओ words केडे सीगे जीना दे बारे कभी कह रहे है कि वो सुनों गॉंग दी तरहां लगे great white bird दी तरहां लगे वो गुसे वाले शबद पार्तमाता दे केडे सी ओए सीगे जी के sing of the millions that toil के जेतने गाना गाना ही है ता ओना लखन लोकां दे बारे गा जड़े मेनत कर देने ट्वाइल दा मतलब हुंदा बच्चियो मेनत करना think of the wrinkled face ओँ दूसरी option दे रही है पार्तमाता के जेतने गाना गाना है ओना मुर्जाय हुए चेरियां दे लेगा indexing ignorance जेडे के अनपढ़ता नू जाहिर कर देने indexing दा मतलब हुंदा बच्चियो indicating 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 दा मतलब हुंदा है संकेत देना है ignorance दा मतलब हुंदा बच्चियो अनपढ़ता ए फ्रेज तो अटी glossary दे विच भी आया है तब स्ताइमी लाइन दे विच indexing ignorance दा मतलब है manifesting total lack of knowledge और education के जदो सानू पता लादा है के किसे तरह दा कोई ग्यान नी है कोई सिख्या नी है किसे बंदे इनूं मिली ता सी उसनों कहने है के हो ignorance शो कर रहे है अपनी अनपढ़ता जहर कर रहे है ता इथे पार्त मता उना सारे लखां लोकां दे बारे जिकर कर रही है जड़े अनपढ़ लोक ने अथे जड़े बहुत ही ज़्यादा मेनत कश इंसान ने परंतु हो अनपढ़ ने फिर उए खोर आप्शन दे रही है कि सिंग ओफ दा हेलपलेस चाइल्ड बॉन इना बलीक डार्क होम जदे ने गाना गाना ही है ता उना लाचार बच्चेयां दे ली गाना गा जड़े के एक बलीक जे बलीक दा मतल होंदा है बच्चेयों होपलेस जिसनों कोई आस ही नहीं होंदी जदो आस ही मर जावे ता उसनों सी बलीक कहनने है जड़े बच्चेयां दे ली तो गाना गा जड़े बिल्कुल hopeless होगे अते हो dark home दे विच पैदा होए ने मतलब जहे करां दे विच पैदा होए ने जिना नू कदे रोशनी नी दीखी ग्रीब कर जिते रोशनी नी पहुंची लाइट नी पहुंची ता जहे बच्चेयां दे ली तू गाणांगा ता बच्यो एवाले शबद जड़े सी एहे कवी नू गौंग दी तरा लगगे सी या ग्रेट वाइड वर्ड्स दी तरा लगगे सी जिना दे विच एक तरा दा गुसा सी पार्त माता दे शबदां दे विच ता एथे पार्त माता कई सारे ओप्शन दे दिया कवी नू के तू मेनत कश इनसाना देली गाणांगा जा तू अनपड लोकां देली गाणांगा या फिर तू उना बच्चेयां देली गाणांगा जिना दी आसी मर्गी अते जड़े बहुती ग्रीव करांच पैदा होए ने जिना ने कदे पड़ाई दी सवेरी नी देखी स्टूडेंट्स में प्लसवन अते प्लसटू क्लासिज दे जर्नल इंगलिश अते इलेक्टिव इंगलिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाए होए हान इना वीडियोज नू देखन दे ले तूसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपक सूध लव लर्निंग टूली टाइप करो रिजल्ट वी चायी पेली साइट दे शूध दे लूचाए के क्लिक करो इस तरह दूसी चैनल ते पोहुठ जाओंगे जित्ये दूसी वीडियो द एक सेक्षन देखोंगे वीडियो से क्लिक करो तो अनू के बनाएया हुआ शारी या वीडियोज तो भीषन दिदिए विक ब्लस फण फ़न जी जाक्रामारी जाक्राम। जिमें के class 12 दी playlist चोथे नमबरते हैं इसते तुसी जाके जदो view full playlist करोंगे ताथ उन्हों class 12 दीयां सारियां videos मिल जानगियां इसे तरह तुसी बाकी class 11 औना दी playlist ते जाके सारियां videos प्रापत कर सकते हों इसे तरह मैं class 11, class 12 वीडियो लीस्ट बनाई होई है ता उस सारीं वीडियो ता उनु प्रापत हो जान गिया ते एक playlist, English Èlective Class 11 दी है ता उस देविच ता उनु सारीं class 11 दीए प्रापत हो जान गिया ता मैं ता उनु सारीं आनु अपील कर दा है के एक वार तुसी दीपक सूद लव लर्निंग टू लीड चैनल ते जरूर विजिट करो नेक्स टेंजा नर्वस आई येट वूड आस्क डिमिंग इट माई टास्क तब बच्चे में तो नदस्याना के इस पोईम देविच किते किते राइमिंग आंदी है इर्यगुलर राइमिंग ये कदे लगातार दोने लाइना देविच राइमिंग आ जान दी है इवन वर्ड भी रिपीट हो रहे हैं जिमें देखो तुसी इस तो पहला वाला जड़ा स्टेंजा सी इस तरह बच्चे वो तुसी देखो ता लगातार दोने लाइना देविच भी राइमिंग आ रही है आस्क एंड टास्क देविच किते किते तो आनू इर्यगुलर राइमिंग इस पोईम देविच देखा नू मिल दिया तक एंदा मैं नर्वस होके मतलब थोड़ा जा कन्फ्यूज जा होके बॉंदल जे के मैंने बॉंदला हट देविच मैं फेर पुछिया आई येट वुड आस्क दीमिंग इट माय टास्क क्योंके मैं मनदा सी के मेरा कम है दीम दा मतल हुंदा बचयो तू कंसीडर भी मैं ही मनदा सी के पोईम्ज लिखना ते गाना मेरा कम है ता जेकर माता नराज भी है मेरे तों ता भी मैं एक कवरी फेर पुछूंगा पारत माता नूं क्योंके मेरा कम है मैं इसनों अपना कम मनदा है यह मेरी डूटी है ते फिर ओकी पुछ दा है के वट सॉंग शेलाई सिंग ओफ यू माय मदर फेर क्वेस्टन करता है देखो लाइन फेर रिपीट हो रही है के मैं केडा गाना तेरे लिए मां गामा वट सॉंग केडा गामा गाना शेलाई सिंग ओफ दा डैम एन्डा लेक की मैं तेरे लिए डैम बारे जडे बन बनाए गए ने लेक्स बनाईयां गईयां वनदी बारे मैं गाना गामा तबच्छो यथे जड़ा दा डैम एन्डा लेक है तो अडे नोट सुछ वीच वीच वीप है के डैम ते लेक असी आर्टिफिशल तरीक के देनाल बनाने है तांके साधी उद्योगिक अते खेती बाड़ी सबंदी प्रोसपेरेटी होवे उनती होवे फिर दूसरी ओप्शन कहनद है और स्टील मिल्स दा शिप बिल्डिंग यार्ड के मैं स्टील मिल्स मिल्सा मतलब अच्छो कार खानने नू किहा जन्द है के स्टील दे कार खानने ओना दे बारे गाने गामा जिडे एनने ज्यादा हुन अजादीतो बाद पारसरकार बना रही है या शिप बिल्डिंग यार्ड या ओना एरियाज दे गाने गामा of the men that work hard ओना लोकां दे बारे गाने गामा जो के एननी ज्यादा मेनत कर देने two technologies to put you on the page of the atomic age जिना ने तरक्की क्रवाई ऐसा डेपा रदी और ते ओहो तेनू atomic age वाल लेके चले गए ऐते atomic age भी बच्चे ओ glossary छे the 38th line देविच atomic age आई है the modern age of science and technology ता जड़ी modern age है जिस देविच science ते technology दी परमार है इस age दी गल कभी कार रहे है ता बच्चे ओजे कर तुसी ये पूरा stanza देखो ता कभी काफी सारे option देंदा मदर इंडिया नू कि मैं किस चीज ते गाना गामा कि मैं artificial dam ते लेक जड़े बनाये हुए ने पारसरकार ने उना दे बारे गाने गामा या मैं उना मिल्स उना कार खने बारे गाना गामा या मैं फिर उना मिल्स उना शिप बिल्डिंग यार्ड दे बारे गाने गामा जिना दे विच सड़े पारती लोकाने कम करके तेनों तरक्की दे राते पहुचाया है तेनों Atomic Age वाल लो लेके गएने Industrial Age वाल लेके गएने तो एथे बच्छों एक फ्रेज आया है To Put You On The Page To Put You On The Page दा मतलब है To Get Recognition इस दा मतलब ही है के पारती लोका ने दिन रात मेनत करके Industrial Revolution ले आके तेनों Atomic Age वाल लेके गएने तेरी पच्छान बनाई है के पारत हुन तरक्की दे रहाँते चाल रहा है Atomic Age वाल बात रहा है की मैं उना लोका ने बारे गाने गावा Recognition दा मतलब हुन दा बच्छों जदो कोई पच्छान बनाई जान दी है एथे स्टुडेंट शिप बिल्डिंग यार्ड दे विच मैं दून दसे है के एक अजे है एरिया जिसते के शिप वगरा बन देने ता एथे हो सागदा है के कभी विशाखा पतनम दी गाल कर रहे है जिते के इस तरह दे शिप्स बन दे है नेक्स स्टेंज दे दे विच पारतमाता जवाब दिए ये सैट दा मदर ओव दीज यू में सिंग पारतमाता कहन दीए के इना बारे तू गणा गा सागदेन इना बारे ओही डैम्स औ लेक्स बारे या उना इंसाना बारे जो चील मिल्स, शिप बिल्डिंग यार्ड्स विच कम कर देने या अटॉमी केज दी तु गल कर साथ है, उना बारे तु गाना गा साथ है बट सिंग आलसो वदा स्ट्रैक्स, अरली एंड लेट पर वदा स्ट्रैक्स दे पारे भी गाना गही एथे strikes दा मतलब बच्यों, revolutions है बच्यों, revolutions दा मतल हुंद है क्रांतियां तब तोनु पता सडे पारदे विचे कई वारी क्रांतियां याने जदों लडाई चगड़े होए, लोकाने एक दुझे नुमारे आ कटे है खुन खराबा होए है, early and late early and late दा मतलब पहला, अजादी तो पहला जदो revolutions आईयां, या एद्दांदियां लडाईयां चगड़े होए, या बाच भी हो रहे हैं बच्यों एना दे बारे भी तू गानागा of iron man that comes in their wake अते फेर उना iron man iron man दा मतलब एथे बच्यों है harsh man that come in their wake come in their wake फ्रेज दा मतलब है बच्यों जड़े के इना रेवलुशन जे करके पैदा होए ने हुन जदो बच्यों देखो लडाई चगड़े होँगे ते इना क्रांतियां दे जड़े बच्यों पागलें दे इंसान अहो हार्शी हों देने iron उना दे पत्थर दे ले हों देने ताहीं हो एक दुज़े नो मार देने तै थे ही गल कही गई यवी तुँ उना लोकां बारे भी गाना गा जड़े इना लडाई चगड़ें दे विच पाटी स्पेट कर देने पागलें देने ते फिर खून खराबा कर देने और class war and it's correlate एथे class war दे correlate तो अटे glossary दे विच लिख या बच्यों ता class war and it's correlate दा मतलब दा struggle between haves and have nots and the problems arising out of it ता haves and have nots दा मतलब की या बच्यों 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 haves and have nots दा मतलब दो class दी गल हो रही है एक लोकां दी शिरेणी या जही है जो के privileged है एता होगे haves अते दूसरे हंदे बच्यों underprivileged एह होगे have nots ता privileged थे underprivileged कौन ने बच्यों privileged हो ने जिना को ले पैसा है ता अंदोलत है असर सूख है जड़े लोकां दा उना नोसी privileged कहनने है अंदर-privileged जिना को ले कुछ भी नी रोटी कपड़ा मकान भी नी है वो अंदर-privileged है ता एना दी जड़ी struggle हो रही है एना दी बारे भी तू गानागा एथे पार्तमाता एही कह रही है ता उमीदा बच्यों तो आनो class वार आते इस correlate दा मतलव समझ आ गया होवेगा correlate दा मतलव होंदा बच्यों के relationship between two things correlate दा मतलव होंदा है जदो आसी कोई दो या दो तो ज़्यादा चिजान दे विचकार कोई relationship वगारा धास दे उन्हों कहन दे है ता एथे ही गाल कही गई है के जड़े privilege ते underprivileged लोग ने जो संपन लोग ने ते जड़े बचारे नमाने जे लोग ने एना दे विचकार जड़ी एक struggle चाल रही है और ते फिर उस देनाल जड़े नतीजे पैदा हुन देने correlates जड़े उस ट्रगल दे कारके नतीजे सानू देखानू मिल देने ओन दे बारे भी तू गानागा ता बच्यों नेक्स टेंजे दे विच जो पारत माताने गलां कहीं आने के तुं लड़ाई चगड़े जड़े पारत दे विच पहला हुएने जा हुन भी हो रहेने ते उने विच जड़े लोग पार्टिसबेट कार देने ओना दे बारे तू गानागा या फिर तुं अलग लग लोग कांदिया जो श्रेणियां साथे पारत चमीर ग्रीबदियां बनी होई उना दे बारे गानागा ता ओधे जवाब च फिर कभी की कहन दे क्वरलस आए सेट क्वरलस दा मतल हूंदा बच्चे ओ कॉम्पलेणिग टे तोड़ी ग्लोसरी च भी है ता 43 लाइन दे विचे आया के कॉम्पलेणिग इरिटेबल जदो अपा कोई शिकायत कार दे होई कहने है ता उसनों सी क्वरलस कहने है ता शिकायत कर दे होई मेने कहा अनुपता ने इस तो पहला कभी थोड़ा जा नर्वस भी हो गया सी क्योंके पार्त माता ओ गाने गान ली उसनों नहीं कहरी जो कभी गाना चन्द है ता हूनों थोड़ा जा शिकायत दे आ गया ता हूनों शिकायत कर दा होया कहन दे Is there no song that I can sing of you? कैंदे की कोई song है नी के जड़ा मैं तेरे ली गाना गा सका I sing of you Heart whole unalloyed हला की मैं जड़ा गाना चन्न है तेरे ली ओ wholeheartedly गाना चन्न है Wholeheartedly दा मतल हून दा बच्चियो उरे मन नाल Unalloyed दा मतल हून दा बच्चियो बिना कोई mix किते जिदे विच कोई mixing ना होवे मतल हूए मतल हूए पूरा प्योर होवे तास ही अथे कह साग दिया Unalloyed दा मतल हूए तेरे ली एक पूरा प्योर गाना चन्न है पूरे मन नाल गाना चन्न है की कोई यहा song है ही नी A song bathed in the stainless blue and vaporing in the void वो यह भी कहन दा है के मैं एक जहा song गाना चन्न है जड़ा के पूरी तरह बिल्कुल ओमें प्योर है हो और ना शुद्ध है जिमें के किसे clear water दे विच है थे Stainless blue दा मतलब है बच्चियो clear water Stain दा मतलब अच्चियो की हूंद है Stain दा मतलब है तबा लेकिन Stainless दा मतलब जिस्ते कोई तबाई ना होए बिल्कुल clear होए Blue हमेशा पानीली बच्चियो यूज किता जनता है थे Blue दा मतलब है water मेरा सौंग जड़ा मेरे हाट चो पैदा होएगा जो मेरी यह कल्म चो पैदा होएगा बिल्कुल इस्तरह ना होएगा कि कोई clear water दे विच ना आके निकले होए बेद मतलब होए इशनान करना कि कीसिने clear water दे विच प्यव विच नान किता होए तो मेरा सौंग ता मेरे मेरे प्यवर हार्ट दे पैदा होगा unwaporing in the void vapor दा मतलब और उनु पता है के वाश्पित होना होए कि कोई चीज में जल वाश्पित होजाना है वाश्पी कारण हो जानद है उसने वैपोराइजीशन कहने है एथे हो कह रहे है वाइड दा मतल हुन दा बेटा एंप्टी स्पेस ता मेरा जड़ा सॉंग होएगा ओ वाइड दे विच हमेशा अनवेपड रहेगा मतलब के के ओ कदे वी खतम नी होएगा अनवेपरिंग इन दा वाइड दा मतलब है के माई सॉंग विलनो डिसेपियर्ड इन्टू नथिंगनेस के मेरा सॉंग कदे खतम नी होगा एँ हमेशा मेमरी दे विच बने आ रहोगा एँ लोककां दियां यादां दे विच ताजा रहोगा मैं एक जहा प्योर सॉंग बनाना चाना ता बच्चियों देखो किन्ने वदिया वर्ड कवी ने थे यूज किते ने हुनो हो पात्मा तानू जोर देके कह रहे है के मैं ता देखो अपने पूरे मननाल तेरे ली गाना गाना चानना ओ सॉंग प्योर होगा पूरे मननाल मैं लिखूंगा होगा ना पूरे मननाल बनाऊंगा ते ओ कदे मेमरी चो खतम नी होगा लोका दिया यादना चो खतम नी होगा ता स्टुडेंट इस पहरे देविच तुसी देखो बड़ी परफेक्ट राइमिंग आई है जयमें के यू ते बलू दी तौनो पता है सांन मिल दी है इसे तरह ऑन एलॉइड थे वायड दी ही सांन मिल दी है ता इस पीरे देविच परफेक्ट राइमिंग आई है ता रुरी पॉइम दी है लेकिन कोई अधा पर्टिकुलर पैटन ही है ते Heart Hole Unalloyed जड़ा फ्रेज है बच्चे तो अटी Glossary दे विच भी है, आप एक वरी ये भी देख लेने है, ता 45th लाइन दे विच Heart Hole Unalloyed दा मतलब दसे है कि दाल माई हार्टा, a song full of only hope, joy and the glory of Mother India ता, कभी यही कह रहे है न, कि मैं एक जिहा गाना तेले ली गाना जानना है, जिदे विच आस होएगी, खुशी होएगी, अते वो प्योर होएगा, अते वो तेरी शान देली लिख्या होएगा, गोलोरी दा मतलब शान, ता स्टूडेंट जदो पोईट एनना जोर देके, पार्त माता नू कहन दा है, कि मैं ता पूरा मन लगा के तेरे लिए कोई सौंग लिखना चाना है, जो के पूरा प्योर है, जिस जवाए है, होप है, ता फेर की होंदा बच्चे हो, ता 48 तो 51 लाइन तक बच्चे हो, कोई टूना एक विजन दिखता है, विजन दा मतलब किसे चीज दे उसनों धर्शन होंदे है, ता किडी चीज है, कि at that the mother rose, draped in blue sky, के जदो मैं एना जोर देके मदर नू के हा, मैं सारी अंगलना कहीं आता, इसनाल, add that, इसनाल, मदर पारत माता उठी, draped in blue sky, अते हो, white oceans heaved round her, एथे बच्चों फेर oceans दा जिकर आया, ता शायद कभी एथे ओही तिनना उठी गाल कर रहे है, Arabian Sea, Bay of Bengal and Indian Ocean, जो के पहले स्रेंजे दे विचाया सी, उना दे जड़े milk white, दुद्दवर के जड़े महसागर ने, पाणी एना प्योर है उना दा, heaved round her, heaved दा मतलब हु एथे पोईट नो विजन आ रहे है, उस नो किसे चीज दे दर्शन हो रहे है, जेकर तुसी इस तरिक ना समझोंगे ता फिर चंगी तरह समझ पाऊंगे, देर वेव्ज वर दा, एन्ट्रेंसिंग एन्ट्रोनिंग लाइथे देर दा मतलब इना oceans दी ही गाल हो रही है, कि ए अधिवाले जड़े महासागरां दा पानी सी, ओजियां, वेवस ओजियां जडियां लेरां सिगियां, वहो बहुत ही ब्यूटिफुल सी, एन्ट्रेंसिंग दा मतलब हुंदा बच्चे व ब्यूटिफुल, महासागरां च जडियां तर आमा उट रही हैं जड़ी अधियां ौबट बैड़ा हैं ता सी वस्नों गहने हैं एन्थोंट ता एथे की गल है एथे की घल है कि जडियां समुंतर दियां, लेराने, वो इस तरह दियां लाइट पैदा कर रही हैं अधि हूब दियां पारतमाता भिराजमान हैं, अध्रोंड है, उस लाइड द उप इस तरह पारतमाता साडी मदर इंडिया बैठी है एंड रोड दा बुक ओफ दा मौरो ए शबद बच्चे याद रखने ने है मल्टीपल चोइस कोस्टन चाहा जानते है के पारतमाता की कर रही सी इस लाइंच अथे हो बैठके एक बुक लिख रही है उस बुक दा नाम है बुक ओफ दा मौरो एते बुक ओफ दा मौरो दा मतलब है बच्चे यो अन्यू फ्यूचर बुक ओफ दा मौरो दा मतलब है अन्यू फ्यूचर के पारत दे फ्यूचर दीक नवी दास्तान लिख रही है पारतमाता ता इस तरीके दा विजन उसनों आंदा है बच्यों जडियां पोईम दियां लास्ट फोर लाइन जडियां के 52 तो लाइके 55 तक बन दियां इस दे बारे तो अडे गलोसरी दे भी चिक नोट दिता हुए आप पड़ लेने हैं कि हर फोर हैड ओपन एट्सेटरा यह 55 लाइन प्रिड्यक और फिफिरीत फिडियां जडियां प्रिड्रीप्ट लाहँ सिर्पडीर डोण दिया नहीं धियां ऐसेाजिं ऐसे पारद फफ़ाइन जडियां लास्ट चार लाइने ने आप तो दो पारत दे शानदार फिचर धाएक विजन है लेकिन ये लाईना दे विचे सड benz था बेश्र भी जी तर्ड़म है किसे चीज़ दो था लेकर लोज्वी पिषिए सिब्ले की विचेश में किस था लोजी değildi सेंट्स थे सियर्स जड़े पीर पैगंबर होए ने जिना ने बहुत सारी रचनावां दे विचे गल कही है के पारत किसे समय पूरे संसारली मार्ग दर्शक दा कम करेगा जगत गुरू बंजेगा ता उस दे बारे एक विजन इन लाइन दे विच दसे आ गया है इट वोड भी आ कंट्री विच दे विच आर इवरी हैंड वुड भी बूड बी बिज्य आवरी हैड वूड भी खाय और एक जी हा देश होएगा जिस दे विच directors अंद बूधिर बीन दे विच दे हार 2 बेच को कम मिलेगा interactions भूरे गालऊ डे बोडन हमेशा हुष रह लइग एथे अर दा मतलब इंडिया दी तरती ही है डेस्टनी दा मतलब लग है के पार्तमादा दे मत्थे थे सानू इंडिया दी आउन वाली तस्वीर नजरां दी है तकदीर नजरां दी है ते उस देवी सानू की दिखते है Yielding दा सन गौड के एक सन गौड है सन दी तरां दा गौड है ते सन गौड एक देवते नू किया गया देखो जी वड़ी नहीं है जी छोटी है के किसे देवते दा जिकर होया है के सन गौड उस देवी सानू नजरां दा है Cancelling all sorrow जिसने साड़े पार्तियां दे सारे खतम होगे It was clear dawn एहे एक सजरी सवेर है clear दा मतलब बिलकुल साफ dawn दा मतलब morning सवेर उस सूरज रूपी देवते दियां जड़ियां किरना ने उनना ने एक सजरी सवेर साड़े पारत दे विच लें दी है उसनाल सारे पारती लोकां दियां दुख तकलिफा दूर होगियां लाय का nightmare, flat the night एह बिलकुल उसे तरह दूर होगियां जिमें किसे रात दे विचों जड़े nightmare nightmare दा मतलब होगियां बच्चों bad dreams बुरे सपने जिमें रात दे बुरे सुपने दूर हो जाने ने बिल्कुल उसे तरिक के दे नाल सारे पारती दियां जडियां दुख, दर्द, तकलिफाने ओ दूर हो गयां देखो है थे तुसी कैसाग देऊ के इस लाइन दे विच सिमली यूज होई है बिकोज लाइक लगया होया है and the sunbeam was as the hand that saves अते इस सूरजवरगे देवते दियां जडियां sunbeams ने sunbeams दा मतलब सूरज दियां जडियां किरना ने जडियां चार ही आने पारत दियोग पर जिजदी के गल हो रही है ओहो इक जहे हैंड दी तरह ने ईच वड़ा है एथे एाम हत नी है एथे हैंड दा मतलब किया एक meatafor use हुए है यॉझू की ओह बचयो के ओह सूरज दियां जडियां किरना ने जनाने सारा नो बचा लेया सेव, सारा नो बचा लेया केना केना नो बचा लेया देखो, उन सूरज दियां किरना कि थे पैन गियां? हाथ फड़के कोई बंदा किसे नू बचा लेंदा है, बिल्कुल एसे तरह ए सूरजदियां किरना ने सानू बचा लिया, साधियां दुख तर लिफांतों, अते सारी डर्ड तों, फिल्क तों, ता एक तरीके दना लथे, एक एना चाह रहे है कवी, कि ए जड़ा न्यू फ्य चीज नू बचाएगा, चाहे उस दे विच लोक ने, चाहे उस दे विच नेचर है, सारे पारत नू बचाएगा, एसे निव फ्यूचर नू बचेओ, क्लियर डॉन भी कहा गया है, बुक ओफ दा मोरो कहलो, क्लियर डॉन कहलो, एस सारी चीजा नू असी की कैसा दिया, एक चाहे उसे पूरी पोईम देखो, पूरी पोईम दे विच पारत नू भी पेश कर दिया, जो देखे नी जान दे, लेकिन एंड दे विच ए पोईम ओप्टिमिजम देना कतम होंदी है, ओप्टिमिजम दा मतलब क्यों दा बच्चेओ, आशावादी दृष्टी कोन, के आश अशावादी दृष्टी कोन दे नाल खतम होंदी है, के पारत देविच एक जही सवेर जरूरा होगी, जिस सवेर देविच कोई भी गरीब नी होगा, कोई भी लाचार नी होगा, नेचर बहुत होनी होगी, हर इक बंदे नू कम मिलूगा, आते हर इक बंदा पड़या अशावादी ओप्टिमिजम दृष्टी कोन दे नाल खतम होंदी है, तो अमीद है बचेओ के तानू सारी पोईम चंगी तरह समझ आ गई होवेगी, फेर वी जेकर तानू किसे तरह आंदा भी कोई डाउट है, ता तुसी मैंनू कोमेंट सेक्शन दे विच पुछ साग दे पोईम दे एंड ते मैं तो अनू अपने दौरा बनाये हुए प्लस टू, क्लास, इंग्लीश इलेक्टिव दे होर बहुत सारी वीडियो दे लिंक सक्रीन दे उपर शेयर कर रहे हैं, नेक्स्ट वीडियो दे विच आप ऐसे पोईम दे क्वेस्चन आंसर्स नू डिसकस करा पेर मिल दे हैं जी, तन्वाद